हाँ तो दोस्तों, ये बथुआ का साग है और आज इसकी ऐसी रेसिपी रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ कि आप ढाबे वाला जो स्वाद है घर पे बना सकते हैं बिल्कुल। तो इसके लिए बथुए का साग ले लिया था मैंने और इसको इस तरह से छोटे छोटे पीस में काट लिया, धो करके महीन सा काट लिया था। इधर मैंने तेल जो है प्रेशर कुकर में डालकर हरा लहसुन, हरा मिर्ची का तड़का दे दिया था और जो बथुए का साग मैंने काट के रखा था वो मिक्स कर दिया है। यहाँ पर दो दो मुट्ठी जो है अरहर की दाल है, दो मुट्ठी ये मूंग, ये सॉरी उड़द की दाल है, जो कि छिलके वाली मैंने उड़द की दाल ली है, आप वैसे भी ले सकते हैं। और इसको अच्छे से मैं बथुए के साग के साथ मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके यहाँ पर हल्दी, नमक और थोड़ा सा हींग डाल देंगे और उसके बाद एक गिलास पानी डाल करके यहाँ पर मैंने प्रेशर लगा दिया था इसका। दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनता है ये रेसिपी और अगर मेरी रेसिपी आपको ज़रा भी पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने घी का तड़का दे दिया था और इसमें जीरा, खड़ी लाल मिर्च और थोड़ा सा प्याज डाल करके इसको मैं सौते कर रही हूँ। थोड़ा सा ये लाल हो जाए तो यहाँ पर दो टमाटर, लाल वाले पके हुए टमाटर मैंने डाल दिए हैं और अच्छे से इनको भून भून करके थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से ये भुन गया है और टमाटर डाले हैं तो नमक डालना बहुत ज़रूरी है। नमक और हल्दी डाल करके इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और इधर जो मैंने दाल चढ़ाई थी वो भी पक चुकी है और फिर मैं इसी दाल को इसमें मिक्स कर दूंगी। ये देखिए ढाबा स्टाइल दाल बन करके तैयार हो गई है। ये मैंने आज बथुए वाली मिक्स दाल बनाई है, बहुत ही टेस्टी बनी थी दोस्तों। इसके आगे सब्जी भी फेल हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनी थी। देखिए अब यहाँ पे मैं डबल तड़का लगाऊंगी, जहाँ पे मैंने लहसुन का तड़का लगाया है और थोड़ी सी यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल करके ये तड़का तैयार किया था। बहुत ही टेस्टी बनी थी दोस्तों, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लाइक कमेंट करना नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से कर लीजिएगा। Bye bye.